हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग तो चाप्टर नमबर एड इंकम डिटर्मिनेशन एंड मिल्टिप्लियर मैक्रो इकनॉमिक्स का यह चैप्टर इससे क्वेश्चिन दो पूछ जा सकते हैं क्यों इस बार बोर्ड के एक्जामिनेशन में तो वीडियो एंड तक देखना आप और आप मुझे बताना कि सिर्फ दस कोश्चिन हैं दस में से आप कितने नमबर लेके आते हो ठीक है चलो चेक करते हैं पहला कोश्चिन एक्विलिब्रियम लेवल आफ आउट पोड इस अट लेवलिब्रियम में आईगी तो कौन सा ओप्शन सही लग रहा है बताओ इसमें अप्शन नमबर डी यानि कि ए भी सही है और सी भी सही है ठीक है नेक्स्ट इन्वेस्मेंट मेंटिप्लायर इस डैश रिलेटेड टू एमपी सी क्लास में आपको बता दूं अच्छे से कि एमपी सी और एमपी एस इनके बीच में इनवर्स रिलेशन्शिप होता है यह एक बढ़ेगा दूसरा घटेगा एमपी सी और के के बीच में डिरेक्ट रिलेशन्शिप होता है और एमपी एस और के के बीच में इनवर्स रिलेशन्शिप होता है तो प्लीज ही रिलेशन्शिप वाली प्लीज मत भूलना बिलकुल इनकी वैल्यूज मत भूलना एक कोशिन बहुत जाज़ा चान्स आ सकता है MPC और MPS दोनों की value जो होती है 0-1 रहती है और K की value please K की value क्या होती है 1-2 infinity तो investment multiply रहने की K तो K directly related है किस से MPC से और inversely और inversely option बर A सही है B गलत है और दोनों नहीं होता तो इसका option A सही ओके next चलो यह छोटा सा numerical है अगर आप answer देना चाहते हो तो video pause करके पहले आप answer दे सकते हो ठीक है फिर आप comment में जरूर बताना कि आपके 10 में से कितने marks है clear है if MPC 0.75 value of multiplier will be अच्छे एक बात हो अगर MPC 0.75 है तो MPS कितना होगा दुनों को मिला के 1 होता है यह होगा 0.25 और K का formula क्या है 1 upon MPS 1 upon 0.25 यानि कि कितना जाएगा 4 टाइमस तो सभी option इसका option बसी हमें से इसका answer आप times में दिया करो यानि कि अगर देश में investment एक करोड से बढ़ेगा तो देश की जो आपको 0 to infinity नहीं होता ध्यान रखना 1 to infinity होगा तो इसका option बसी है अगर MPC 1 है तो कितना होगा चलो अगर आपको कभी एक value होती है तुरंती दिमाग में आपका दूसरा value हो जाना चाहिए अगर 1 है तो दूसरा 0 होगा और K का formula होता है 1 upon MPS 1 upon 0 यानी की infinity उसका option number C सही है अगर AD जादा होगा लोग जादा demand कर रहे हैं दुकानदार के पास supply नहीं है सामान नहीं है लोग ग्रहक 100 है दुकान में सामान 50 है कुल इस situation में inventory क्या हो जाएगी आपकी बढ़ेगी घटेगी बताओ inventory विल फॉल तो इसका option चैप्टर के ऐसे वीडियो बना रखे हैं तो आप लोग अगर देखोगे तो पूरा का पूरा 10 के 10 चैप्टर मान लो या 12 चैप्टर है जितने भी चैप्टर उन सबकी वीडियो गंटे में cover हो जाएगी और आपको सिर्फ mcq नहीं मिल रहा है यहां पर आपको पूरा revision मिल रहा है तो पूरा का पूरा revision है तो प्लीज मैं बिल्खुल नया हुए यूट्यूब पे तो प्लीज शियर करिए दोस्तों के साथ ताकि मुझे motivation मिले और ज्यादा वीडियो बनाएंगे ठीक है इसका answer देखा आपने क्या है साथवेगा जो as होता उसका formula होता है c plus s तो यह हो गया as यह हो गया ad clear है यह equal लगा देते हैं हम लोग बीच में ठीक है कडिया तो अगर बुलेगा s जादा है i से तो s क्या होता है ad से बोलेगा i जादा है i जादा है एक सेंड आई मानलो class बूलेगा जादा है s से तो i क्या होता है ad जादा है simple आप देखके बता दोगे next when economy decide to save the whole of its additional income additional income का सारा का सारा portion वो सेव कर लेगी हलाग ऐसा होता नहीं और विए थेंगे कि अगर सारी कि सारी सेथ कर लोगे क्या होगा कि का फाला रावन पॉन जीरो ऊप्छन नमबर हो कि अगर मुझेट्स अगर एमपी 100 इंवेस्टमंट निकालने आप सबको सेव्इंग फंक्शन पता है बताओ S equal to minus A bar plus 1 minus B Y तो S ही तो I के बराबर होता है equilibrium level of income में S I के बराबर है A bar 50 दिया हुआ है 1 minus B क्या बोलते हैं MPS तो साफ साफ दिया हुआ है solve करते हैं तो जाएगा 150 जाएगा 0.30 तो यह point हट जाएगा तो 0 लोग जाएगा 2 एक से कट गया तो यह कितना आएगा 500 तो उसको option number A अगर saving दे रखा है आपको देखो अगर यह saving function अभी बताया था यह चीज क्या होती है MPS आपको MPC पूछा है अच्छा बताओ अगर MPS 0.6 है इसमें कोई explain भी नहीं करना आपको तो MPC कितना होगा 0.4 दोनों को मिला के तो उनके बराबर होता है तो फटा फटा फट लाइक करो वीडियो को शेर करो और मुझे comment में जरूर बताओ आपका एक comment एक like मेरे लिए क्लास motivation हो सकता है तो प्लीज आप लोग अच्छे से इसको share करो और बताओ दसमें से कितने नमबर है ऐसी वीडियो और पाने के लिए क्लास comment section बताओ किस topic वे नाओ thank you very much